इस समय टीम इंडिया जिम्बाब्वे में है और 18 अगस्त से वनडे सीरीज शुरू होने जा रही है। इसके बाद एशिया कप भी खेला जाना है, लेकिन इन सभी के बीच इंडियन प्रीमियर लीग एक बार फिर सुर्खियों में है। दरअसल चेन्नई सुपर किंग के पूर्व कप्तान और टीम इंडिया के स्टार ऑलराउंडर ravindra jadeja अब आईपीएल में नई टीम की ओर से खेलते हुए नजर आ सकते हैं। दरअसल एक रिपोर्ट्स की माने तो इंडियन प्रीमियर लीग 2022 खत्म होने के बाद से ही ravindra jadeja और चेन्नई सुपर किंग के मैनेजमेंट में कोई संपर्क नहीं है। ऐसे में माना जा रहा है कि ravindra jadeja IPL 2023 से अपनी नई टीम की राह चुन लेंगे। दरअसल IPL 2022 के दौरान ravindra jadeja और चेन्नई सुपर किंग के बीच एक विवाद हुआ था। पहले ravindra jadeja को टीम का कप्तान बनाया गया, लेकिन खराब प्रदर्शन की वजह से उन्हें बीच में ही हटा दिया गया था और कमान फिर महेंद्र सिंह धोनी के हाथों में आ गई थी। दरअसल रिपोर्ट्स आई थी कि ravindra jadeja इसी वजह से काफी खफा थे। इसके बाद उन्होंने एक दो मैच खेले और फिर चोट की वजह से बाहर हो गए। अब एक बार फिर ravindra jadeja और चेन्नई सुपर किंग में अलगाव की बातें सामने आ रही हैं। दरअसल ravindra jadeja IPL 2022 के बाद से ही सोशल मीडिया पर चेन्नई सुपर किंग से जुड़े सभी पोस्ट हटा चुके हैं। चेन्नई सुपर किंग ने उन्हें कई पोस्ट में शामिल किया, लेकिन उन्होंने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं किया है। बता दें कि ms dhoni साफ कर चुके हैं कि वो 2023 का आईपीएल खेलेंगे। इसका मतलब यही हुआ कि वो टीम की कमान इस बार भी संभालेंगे। ऐसे में ravindra jadeja की बतौर कप्तान टीम में एंट्री मुश्किल है और वो बतौर ऑलराउंडर ही वापस आ सकते हैं। आपको बता दें कि ravindra jadeja आईपीएल में अभी तक 4 टीमों की ओर से खेल चुके हैं। इसमें राजस्थान रॉयल्स, गुजरात लॉयंस, कोची टस्कर्स और फिर चेन्नई सुपर किंग्स शामिल है। ravindra jadeja 2012 से 2015 और फिर 2018 से 2022 तक चेन्नई सुपर किंग के साथ जुड़े रहे और टीम के स्टार प्लेयर बने हैं। आईपीएल में ravindra jadeja का रिकॉर्ड देखें तो वो अभी तक कुल 210 मैच खेल चुके हैं। इनमें उनके नाम 2502 रन हैं, जबकि ravindra jadeja 132 विकेट भी चटका चुके हैं। पिछले कुछ साल में वो बेहतरीन फिनिशर बनकर भी उभरे हैं। खैर दोस्तों, ravindra jadeja को लेकर आपको क्या लगता है, अपने सुझाव हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर रखें। और अगर आप भी चेन्नई सुपर किंग के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।